Hello my dear students, today I am going to explain you some more properties of material. मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में आपको कुछ प्रॉपर्टीज़ बताई थी और आज हम और कुछ प्रॉपर्टीज़ मटेरियल्स की देखेंगे। तो हम सॉल्युबिलिटी देखा था हमने कि लिक्विड की सॉल्यू सॉलिड सॉल्यूबल और इनसॉल्यूबल होते हैं, वैसे ही लिक्विड भी वाटर में सॉल्यूबल एंड इनसॉल्यूबल होते हैं। तो उसके लिए we are doing activity collect samples of vinegar, lemon juice, mustard oil और कोकोनट ऑयल। हमको कुछ सैंपल लेने हैं किन किन के, विनेगर के ना, lemon juice, mustard oil, coconut oil, kerosene या any other liquid. You can take take a glass tumbler. फिर आपको ग्लास टम्बलर लेना है और उसे क्या करना है, fill it up to half with water. Water से उसे हाफ फिल करना है। Add a few spoonfuls of one liquid to this and stir it well. फिर हमने जो लिक्विड लिया है उसे फुल स्पून हमें उसमें डालना है वाटर में और उसे स्टीर करना है और उसे अच्छे से मिलाना है, मिक्स करना है। फिर हमें क्या है, उसे फाइव मिनट्स ऐसे ही रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है। फिर हमारा जो ऑब्जर्वेशन, जो भी हम ऑब्जर्व करेंगे वो हमें टेबल 4.4 में नोट करना है। जैसे लिक्विड विनेगर की बात करते हैं, विनेगर जिसे एसिटिक एसिड भी बोला जाता है, ये क्या होता है स्टूडेंट्स, वाटर में मिक्स अच्छे से मिक्स हो जाता है। ओके, लेमन जूस ये भी मिक्स हो जाता है बहुत अच्छे से। Okay, mustard oil and coconut oil and kerosene, अगर इसकी बात हम करें तो ये वाटर में मिक्स नहीं होते हैं। ओके, मिक्स नॉट वेल, ये डज नॉट मिक्स हम बोल सकते हैं, तो ये मिक्स नहीं होते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, है ना, इस एक्टिविटी में क्या कुछ हमें ऐसे लिक्विड्स के बारे में पता चला कि कुछ तो क्या होते हैं जो लिक्विड्स होते हैं, जैसा हमें फिगर 4.4 में 4.5 में दिखाई दे रहा है ना, क्या दिखाई दे रहा है कि कुछ तो मिक्स हो रहे हैं अच्छे से और कुछ मिक्स नहीं हो रहे हैं। ठीक है, कुछ लिक्विड्स मिक्स नहीं हो रहे। तो ऐसे बहुत सारे लिक्विड्स अगर हम करके देखेंगे तो बहुत सारे लिक्विड्स निकल कर आएंगे हमारे सामने। ओके, फिर क्या होता है, हम नोटिस कर रहे हैं और फिर हमें नोटिस करने के बाद पता चल गया कि कुछ तो मिक्स हो रहे हैं और कुछ की लेयर हमें वाटर में सेपरेट दिखाई दे रही है। जैसे ऑयल, जितने भी ऑयल है ना, अगर हम उन्हें वाटर में मिक्स करेंगे तो उनकी लेयर हमें दिखाई देती है। तो यहाँ पर बूझो बता रहा है हमें कि एक्टिविटी फाइव में उसने देखा कि कुछ जो लिक्विड्स है वो तो अच्छे से मिक्स हो रहे हैं, लेकिन कुछ लिक्विड्स मिक्स नहीं हो रहे हैं।
अब पहेली के मन में एक क्वेश्चन अराइज हुआ, क्या अराइज हुआ कि क्या गैसेस के साथ भी ऐसे होता है? जैसे सॉलिड का देखा हमने इनसॉल्यूबल और सॉल्यूबल होते हैं, वैसे लिक्विड भी इनसॉल्यूबल एंड सॉल्यूबल, तो ऐसे गैसेस भी क्या इनसॉल्यूबल और सॉल्यूबल होती है वाटर में? यस, तो उसका जो क्वेश्चन अराइज हुआ वो भी बिल्कुल राइट है। कुछ गैसेस जो होती है वो सॉल्यूबल होती है पानी में, बट कुछ क्या होती है नहीं होती, और कुछ क्या होती है उसकी स्मॉल क्वांटिटीज़ ही डिज़ोल्व होती है। अगर हम ऑक्सीजन गैस का एग्जांपल लें तो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन जो होती है वो लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है, है ना, वो चाहे एनिमल हो चाहे प्लांट्स हो। तो क्या होती है स्टूडेंट्स, जो ऑक्सीजन होती है वो वाटर में डिज़ोल्व होती है, और अगर डिज़ोल्व होती है तभी तो एनिमल और प्लांट्स जो होते हैं उस वाटर से उसको ले लेते हैं। ओके, तो ये जो ऑक्सीजन है डिज़ोल्व हो जाती है। कुछ गैसेज है जो डिज़ोल्व नहीं होती। तो यहाँ पर हमने देखा स्टूडेंट्स कुछ सॉलिड, कुछ लिक्विड एंड कुछ गैसेस निकल कर आए कि कुछ तो सॉल्यूबल होते हैं, कुछ इनसॉल्यूबल होते हैं। Some objects are insoluble. Now objects में फ्लोट और सिंक इन वाटर। अब हम देखेंगे, we will see that some objects are float in water and some objects are sink in water. So while doing activity 4, you might have noticed that the insoluble solids separate out from water. हमने एक्टिविटी 4 के थ्रू देखा कि कुछ इनसॉल्यूबल सॉलिड्स होते हैं जिन्हें हम वाटर से सेपरेट कर सकते हैं। You may have also notice this with some liquids in activity 5। ऐसे ही हमने एक्टिविटी 5 में देखी कि कुछ लिक्विड्स होते हैं उन्हें भी हम सेपरेट कर सकते हैं। Some of this materials that did not mix with water floated to the surface of water. तो कुछ लिक्विड्स ऐसे होते हैं कि जो उसमें मिक्स नहीं होते, तो वो क्या होते हैं उसकी सरफेस पे जो है फ्लोट होते रहते हैं, तैरते रहते हैं। अदर्स में है संक, लेकिन कुछ जो ऐसे होते हैं ऑब्जेक्ट्स जो संक हो जाते हैं, मतलब डूब जाते हैं, पानी के अंदर चले जाते हैं। We notice many examples of objects. तो ऐसे हम बहुत सारे एग्जाम्पल्स प्रैक्टिकली करके देख सकते हैं और निकाल सकते हैं कि कौन सा जो है पानी में चले जाता है, सिंक हो जाता है, और कौन सा जो है वो फ्लोट होता रहता है। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया भी हुआ है, ड्राइड लीव्स, जो सूखी पत्तियाँ होती है वो पॉन्ड्स के सरफेस पर तैरती रहती है, लेकिन अगर उसमें हम एक स्टोन को डिप करेंगे, डालेंगे, तो वो क्या होगा, उसके अंदर सिंक हो जाएगा। ऐसे अगर हम देखें फ्यू ड्रॉप्स ऑफ हनी, अगर शहद, शहद की कुछ ड्रॉप्स हम वाटर, ग्लास ऑफ वाटर में फॉल करेंगे, मतलब डालेंगे, तो क्या होगा, तो वो भी स्टूडेंट्स क्या होगी, जो आपने देखा होगा कि शहद जो होगा वो क्या करता है, पानी में तैरता है या उसमें फ्लोट हो, फ्लोट करता है, तो वो पानी में सिंक हो जाता है। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने निकल कर आएगी, बहुत सारे लिक्विड्स निकल कर आएंगे। तो आप ऐसे 5 ऑब्जेक्ट्स के करके देखें और 5 ऑब्जेक्ट्स को आपकी लिस्ट बनाने की कौन से ऑब्जेक्ट्स जो होते हैं फ्लोट होते हैं वाटर सरफेस पर और कौन से जो होते हैं वो सिंक हो जाते हैं इन वाटर। ओके, तो ऐसे 5 ऑब्जेक्ट्स आपको लिखना है। Now we will talk about transparency.
Okay, transparency. What is transparency? The Hindi meaning of transparency is पारदर्शिता। Okay, you might have played the game of hide and seek. आपने हाइड एंड सीक गेम खेला है, छुपा छुपी का। Okay, think you some place where you would like to hide so that you are not seen by others. तो आप ऐसे प्लेस का सिलेक्ट करते हैं जहाँ से आप दूसरों को दिखे नहीं और वहाँ आप हाइड हो सकें। Okay, why did you choose those place? तो आप ऐसे प्लेस का चूज़ क्यों करते, क्यों सिलेक्ट करते? क्योंकि आपको दूसरों को दिखाई नहीं देना है। Okay, would you have tried to hide behind a glass window? अगर आप एक ग्लास विंडो की कांच की खिड़की के पीछे पे पीछे हाइड होंगे, obviously not as your friends can see through that and spot you. तो अगर ऐसी जगह आप हाइड होंगे तो ऑब्वियसली मतलब बिल्कुल आपके फ्रेंड्स जो है आपको देख सकेंगे और आपको ढूंढ लेंगे। Can you see through all the materials? Those substance और materials through which things can be seen are called transparent. So students, ऐसे मटेरियल्स या ऐसे सब्सटेंस जिनसे चीज़ों को देखा जा सकता है, जिनके थ्रू हम उसके अंदर रखी हुई चीज़ या उसके पीछे रखी हुई चीज़ों को देख सकते हैं, ऐसे मटेरियल्स को क्या बोला जाता है? ऐसे ऑब्जेक्ट को बोलते हैं ट्रांसपेरेंट। क्या बोलते हैं हम उसको? बोलते हैं ट्रांसपेरेंट। ओके, तो फिगर 4.7 में आप देख सकते हैं यहाँ पर बताया हुआ है ना ट्रांसपेरेंट मटेरियल के बारे में। देखिए यहाँ पर figure 4.7 looking through opaque, transparent और ट्रांसलूसेंट, इन इसमें तीनों मटेरियल्स बताएँ। लुकिंग थ्रू, ये जो बॉयज़ है ये ओपेक ऑब्जेक्ट के थ्रू भी देख रहा है, ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट के थ्रू भी देख रहा है और ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट के थ्रू भी देख रहा है। मतलब इस ये वाला जो है फर्स्ट डायग्राम जो है स्टूडेंट्स, इसमें वो ये किसके थ्रू देख रहा है? ये ओपेक मटेरियल है, उसे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। यहाँ पर जो है उसके पास ट्रांसलूसेंट मटेरियल है, सम थोड़ा मतलब बिल्कुल क्लियर तो नहीं बट थोड़ा बहुत उसे दिखाई दे रहा है, और this is transparent transparent material उसे पूरा पूरा दिखाई दे रहा है। तो ये थ्री वर्ड्स जो हैं हमारे मटेरियल्स के निकल कर आए हैं। ओके, अभी क्या है हम देखते हैं। तो यहाँ पर हमने फिगर 4.7 में देखा तो ग्लास कंटेनर क्या होता है, वो बहुत सारे मटेरियल्स ऐसे होते हैं, कुछ एग्जाम्पल्स है, मतलब ग्लास, वाटर, एयर, ये तीनों ऑब्जेक्ट्स ऐसे होते हैं, ग्लास, वाटर एंड एयर, और सम प्लास्टिक, मतलब कुछ प्लास्टिक्स भी ऐसे होते हैं जो ट्रांसपेरेंट होते हैं जिनके थ्रू हम देख सकते हैं। ग्लास मतलब कांच होता है स्टूडेंट्स, कांच के आर पार हम देख सकते हैं। वाटर, पानी में भी आप अपना फेस देखें, है ना, बकेट में अगर वाटर फील है और आप अगर अपने आप को देखोगे तो आप दिखाई दोगे। ओके, तो water is also transparent. And air, तो एयर हमें दिखाई नहीं देती है बट हमारे सराउंडिंग में एयर है, है ना। अभी आप जहाँ बैठे हैं, जहाँ खड़े हैं, ओके, तो आप अपने आसपास चीज़ों को देख पा रहे हैं, तो air, air is also transparent, है ना, एयर भी ट्रांसपेरेंट है। तो शॉपकीपर्स भी जो होते हैं प्लास्टिक कंटेनर का यूज़ करते हैं ना, ताकि उनको क्या बिस्किट, स्वीट्स और ये सारे ईटेबल जो मटेरियल्स होते हैं वो उस कंटेनर में फिल करते हैं, सो that उनके लिए वो ईजी हो जाता है, है ना। और जो परचेस करने वाले थे वो भी इजीली उसे देखकर बता सकते हैं, तो इसीलिए वो उसमें भरते हैं। ओके, On the other hand there are some materials through which you are not able see. और अगर हम दूसरे शब्दों में बात करें तो स्टूडेंट्स कुछ मटेरियल्स ऐसे होते हैं जिनके थ्रू हम दिख नहीं देख सकते। Okay, this materials are called opaque. तो जिनसे हमें दिखाई नहीं देता उन मटेरियल को ओपेक मटेरियल कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप देखें, है ना, वॉल, दीवार, है ना, अगर आप खड़े हैं दीवार के बिहाइंड में खड़े हैं, वॉल के बिहाइंड में, तो आपको वॉल के उधर दिखाई नहीं देगा। So wall is opaque material. Okay, ऐसे बहुत सारी चीज़ें, वुडन बॉक्सेज है या फिर ये सारे कार्डबोर्ड, मेटल्स, वुड, ये सब ओपेक मटेरियल्स में आते हैं। Okay, do you find that we can group all materials and objects without any confusion? तो अब हम इनके ग्रुप्स बना सकते हैं विदाउट एनी कन्फ्यूजन, कोई कन्फ्यूजन नहीं है हमें ना, ओपेक क्या है और ट्रांसपेरेंट क्या है, तो हम इसका ग्रुप इजी वे में बना सकते हैं आप लोग। Okay, now activity 6, take a sheet of paper. आपको एक पेपर का श-, अ, शीट लेना है और उसे लाइटेड बल्ब मतलब जलते हुए बल्ब की ओर रखना है और फिर आपको जो भी ऑब्जर्वेशन आपने किया है वो नोट करना है आपको। Now put 2 और 3 drops of some oil and spread it on sheet. अब आपको क्या करना है, ऑयल की कुछ ड्रॉप्स लेना है और उसे उस शीट पर स्प्रेड करना है, उस पर डाल देना है, फैला देना है। Look again towards the lighted bulb and again आपको लाइटेड बल्ब की ओर उसे देखना है। तो आपको कुछ पोर्शंस, तो क्या होगा, through that portions of the paper on which the oil has been spread, do you find that the bulb is more clear. तो जिस पर तेल स्प्रेड है, ऑयल स्प्रेड है, अगर उस ओर से आप बल्ब को देखेंगे तो आपको क्लियरली वो विजिबल होगा, मतलब दिखाई देगा। Okay, but can you see clearly through the oiled paper? जहाँ ऑयल्ड पेपर है वहीं आप क्लियरली देख सकते हैं। But is everything on the other side of it visible? लेकिन अगर आप अदर साइड देखेंगे जहाँ पर ऑयल स्प्रेड नहीं है तो वहाँ से आपको जो वो लाइटिंग बल्ब है वो विजिबल नहीं होगा। Okay, so the materials through, so the materials through which objects can be seen but not clearly are known as translucent material. Okay, तो ऐसे ऑब्जेक्ट है ना जिनके थ्रू हमें दिखाई तो देता है बट नॉट क्लियरली, क्लियर दिखाई नहीं देता। So some objects are called translucent objects. Remember the oily patch on the paper when tested food items for presence of fats. That was translucent too. Can you think of some more examples of translucent material? और आप एग्जाम्पल बता सकते हैं ट्रांसलूसेंट मटेरियल के, है ना। मैं बताती हूँ आपको, बटर पेपर जो होता है वो भी ट्रांसलूसेंट होता है हमारा। Okay, we can therefore group materials as opaque, transparent, translucent. तो, uh, now you can, uh, make a group of materials. Some materials are opaque, some materials are transparent and some materials are translucent. Okay, पहली ने यहाँ पर एक और एग्जाम्पल हमें बताया कि उसने क्या किया है, अपनी पाम जो है उसको टार्च के ऊपर रखा उसने देखिए फिगर 4.9 में शो हो रहा है ये फिगर 4.9 में हमें दिखाई दे रहा है। ओके, ये क्या किया है उसने, एक हाथ में टार्च को रखा है और अपना दूसरे हाथ की हैंड जो की, की जो पाम है उसको उसने टार्च के ऊपर रखा और फिर आफ्टर that उसने क्या किया, टार्च को ऑन किया। तो she wants to know whether palm of your hand is opaque, transparent और ट्रांसलूसेंट। अब वो जानना चाहती है कि उसकी जो पाम है वो ट्रांसपेरेंट है, ट्रांसलूसेंट है या ओपेक है। ओके, तो अब आप बता सकते हैं, आपने ये तीनों क्वालिटी देखी कि जो पाम है हमारी ट्रांसपेरेंट है, ट्रांसलूसेंट है या फिर कैसी है, ओपेक, ओपेक है। Okay, we learn that materials differ in their appearance and they way they mix in water. तो हमने आज आ, इस चैप्टर में क्या क्या पढ़ा स्टूडेंट की जो मटेरियल्स होते हैं वो डिफर होते हैं, सबकी अपीयरेंस मतलब शाइनिंग, किसी में शाइनिंग होती है किसी में नहीं होती है, अलग अलग होती है। And they mix in the water और अदर लिक्विड्स, वो वाटर में या अदर लिक्विड्स में कुछ मिक्स हो जाते हैं, but some materials are not mix in it well, they may float और सिंक, वे फ्लोट भी होते हैं सिंक भी होते हैं। कुछ मटेरियल्स होते हैं ट्रांसपेरेंट, कुछ ओपेक एंड कुछ some materials are translucent. Materials can be grouped on the basis of similarities. So we can divide it. हम इन्हें डिवाइड कर सकते हैं ये प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग जो आज हमने इस चैप्टर में स्टडी किया। Why do we need to group materials? अभी क्वेश्चन और अराइज होता है कि मटेरियल का ग्रुपिंग क्यों बना रहे हैं हम, इनको ग्रुप क्यों बनाते हैं, क्यों नीड होती है इन एवरीडे लाइफ। तो हमारी लाइफ में हम बात करें students, we often group materials for our convenience, मतलब हम हमारी कन्वीनियंस, हमारी फैसिलिटी, हमारी सुविधा के लिए ऐसा करते हैं। एट होम, अगर हम घर पे बात करें, we usually store things, हम बहुत सारे थिंग्स को स्टोर करके रखते हैं। सच अ मैनर, एक अच्छे से वे में, the similar objects are place together. अगर हमें पता है कि सिमिलर ऑब्जेक्ट्स है, इनकी प्रॉपर्टी सेम है, तो हम उनको टुगेदर मतलब साथ में रख सकते हैं। Such an arrangement help us to locate them easily. और ये अरेंजमेंट अगर हमें उनकी प्रॉपर्टी पता है तो ये अरेंजमेंट हमको हेल्प करेगा, है ना, उनको अच्छे से ईजी वे में हम उसे लोकेट कर सकते हैं, अरेंज कर सकते हैं। Similarly a grocer usually keeps, ऐसे ही अगर कोई ग्रोसर है, किराने की दुकान वाला है, तो वो क्या कर सकता है, वो ऑल टाइप्स ऑफ बिस्किट, मतलब बिस्किट की प्रॉपर्टीज एक होती है तो उन्हें एक कॉर्नर पे रख देगा, सॉप्स जितनी होती है उन्हें एक कॉर्नर पे रख देगा, ग्रेन्स जितने होते हैं उनको वो अलग एक साथ स्टोर करके रख लेगा, क्योंकि सेम प्रॉपर्टी हो गई उनकी। There is another reason why we find such grouping useful. और भी एक रीज़न है कि हम ग्रुपिंग क्यों करते हैं, क्यों यूजफुल है। Dividing materials groups makes it convenient to study their properties. अगर हम मटेरियल के ग्रुप्स बना देंगे कि इनमें सिमिलरिटीज़ है, फिर हम उनकी प्रॉपर्टी को और अच्छे से स्टडी कर सकेंगे। ओके, तो I think students आपको क्लियर हो गया होगा मटेरियल की प्रॉपर्टी क्या-क्या होती है और इनकी ग्रुपिंग क्यों की जाती है। ठीक है, यहाँ पर कुछ हार्डवर्ड्स दिए हैं, कीवर्ड्स दिए हैं।
इन्हें आप अपनी कॉपी में नोट कर लेना, है ना। ये हमारे इस चैप्टर से रिलेटेड है और ये मैंने आपको चैप्टर में बताया, अपनी वीडियो में बताया इनका मीनिंग भी। ओके स्टूडेंट्स, तो आई थिंक आपको ये लेसन, ये चैप्टर जो है अच्छे से समझ में आ गया होगा। मटेरियल्स की प्रॉपर्टी भी अच्छे से आप आ, समझ ली है। Okay students, bye.